नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष और आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप जो है बैंगुड एप्लीकेशन पे आपने कोई ऑनलाइन ऑर्डर किया है, Online Shopping की है, किसी वजह से वो प्रोडक्ट गलत आ जाता है, डिफेक्टिव है, या फिर आप ऑर्डर को Cancel करना चाहते हैं या प्रोडक्ट को return करना चाहते हैं, तो आप किस प्रकार कर सकते हैं, सारी जानकारी इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो आपको ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप सभी से एक बात और कर लेता हूं कि आप अगर अभी तक नहीं जानते हैं कि बैंगुड एप्लीकेशन है क्या, तो मैं आप सभी को बता देता हूं कि बैंगुड एक ऑनलाइन एप्लीकेशन है, यहां से आप Online Shopping कर सकते हैं। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप अकाउंट बनाना सीख सकते हैं और बैंगुड एप्लीकेशन पर Online Shopping करना भी सीख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आप सभी को केवल ये बताऊंगा कि अगर मान लीजिए प्रोडक्ट बाय डिफेक्टिव गलत आ जाता है या फिर प्रोडक्ट को आपको Cancel करना है, return करना है ऑर्डर, तो आप किस प्रकार कर सकते हैं, तो इस बारे में इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चल रहे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ चल रहे वीडियो को लाइक कर दीजिए, एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा और इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को दोस्तों आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए हमारे चैनल को, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन जरूर कर लीजिए। तो बैंगुड एप्लीकेशन पे ऑनलाइन ऑर्डर को Cancel या return करने के लिए पूरा प्रोसेस सिखाऊंगा आपको मोबाइल की स्क्रीन पर। सो दोस्तों क्या आप भी बैंगुड एप्लीकेशन पे अपने ऑर्डर को Cancel या return करना चाहते हैं तो आपने सही वीडियो देखी है। इस वीडियो को लास्ट तक अगर आप देखते हैं तो फुली एक्सप्लेन करूंगा, पूरी जानकारी आप सभी को बता दूंगा कि आप जो है बैंगुड एप्लीकेशन पे कोई भी ऑर्डर को आपने अगर ख़रीद लिया है तो आप उसे Cancel कैसे कर सकते हैं और आपका पैसा कैसे मिलेगा वापस, ये भी सारी जानकारी बताऊंगा। बस आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक मेरे चल रहे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ चल रहे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी आप हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आता है उसको ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन कर दीजिए। इतना करने के बाद इस वीडियो को आपको शेयर कर देना है, WhatsApp, Facebook, Instagram, ShareChat, Snapchat सभी जगह इस वीडियो को फैला दीजिए और शेयर कर दीजिए, जिससे सभी दोस्तों को इन्फॉर्मेशन मिल जाए और वो लोग भी जान पाएँ कि बैंगुड पर आप के बैंगुड एप्लीकेशन पर ऑर्डर को Cancel या return कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे कमेंट बॉक्स में आपको ये ज़रूर लिखना है banggood cancel order, तो ये इससे आप मुझे पता चल जाएगा कि banggood cancel order करना चाहते हैं। तो यहाँ पे banggood cancel order आपको लिख देना है, तो यहाँ पे Cancel ऑर्डर लिख देना है आपको।
तो इतना आपको करके सेंड कर देना है। जैसे आपने इतना करके आपने सेंड कर दिया, अब दोस्तों सिंपल सा आपको करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको चला चले जाना है अपने बैंगुड एप्लीकेशन पे। तो जहाँ पर आपका बैंगुड एप्लीकेशन हो तो आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर ये मैं बैंगुड एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप ओपन करेंगे ये होम पेज आपका दिखाई देगा, यहाँ कैटेगरी दिखाई देगी, यहाँ पे फीडबैक दिखाई देगा। और शॉपिंग के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि आप यहाँ पर से शॉपिंग कैसे कर सकते हैं, कैसे यहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं और Shopping Address कैसे फिल कर सकते हैं। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक मेरी नहीं देखी है तो जल्दी से जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, तो आप लोग जाके वहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर कितनी सारी सारी चीज़ें आपको मिलती हैं वो सारा कुछ यहाँ पर मैंने डिटेल्स में बताया हुआ है उन वीडियोज़ में, तो आप जाके वहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपका प्रोडक्ट return नहीं हो रहा है, Cancel नहीं हो रहा है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो अब दोस्तों आपको सिंपल से करना क्या है, यहाँ अकाउंट वाले ऑप्शन पे आएंगे। जैसे अकाउंट वाले ऑप्शन पे आएंगे तो यहाँ पर आपको यूजर आईडी दिखाई देगी और सारा कुछ डिटेल्स दिखाई देगा। यहाँ पर पेंडिंग प्रोसेसिंग, रिव्यूज़ वगैरह यहाँ पर दिखाई देंगे, सब कुछ यहाँ पर दिखाई देगा। एड्रेस बुक यहाँ पर सब कुछ दिखाई देगा, एड्रेस वगैरह जो आपने फिल किया है, जो आपने रिसेंटली देखा वो सब आपको दिखाई देगा। एड्रेस बुक के बगल में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा हेल्प सेंटर का, आपको इस पर क्लिक करना है। हेल्प सेंटर पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे manage order, setting, return, repair का ऑप्शन यहाँ पर लिखा रहेगा। इस तरीके से यहाँ पर आपको लिखा रहेगा और यहाँ पे shopping guides, order request, payment issue, shipping question, इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे। वहीं पर दोस्तों आप देखेंगे एक लिखा होगा फीडबैक, एक कॉन्टैक्ट एस का ऑप्शन दिखाएगा, तो आपको कॉन्टैक्ट एस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको चार ऑप्शन दिए गए हों, एक ऑनलाइन कस्टमर सर्विस का है और एक है आपका मैसेंजर एस और एक कॉल एस। तो कॉल एस में आप देख सकते हैं मंडे टू सैटरडे तीन पी एम तक आप कॉल कर सकते हैं, एट पी एम से तीन पी एम तक। तो आप ये देख लीजिएगा। और ईमेल एस भी कर सकते हैं, तो ईमेल में आप एक दिन पब्लिक हॉलीडे के हिसाब से एक्सेप्टेड कर सकते हैं और इशू इसमें आ सकता है। और मैसेंजर पर search Banggood on Messenger app, तो मैसेंजर ऐप का एक सर्च करना पड़ेगा Banggood App जो कि मैसेंजर पर हो इस तरीके से। लेकिन आपको इन पर कहीं नहीं जाना है, आपको सबसे पहले नंबर वन पर ऑनलाइन कस्टमर सर्विस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, about shipping, partnership problem, product inquiry, about payment, about using points, coupons, BGP यानी Banggood, Banggood pay wallet, about count, about account, इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। और आपको यहाँ एडिट this order या फिर देखेंगे ट्रैक माई पैकेज के ऊपर आपको एक Cancel Order का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस Cancel Order पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये Cancel इसलिए दिखा रहा है क्योंकि अभी प्रोडक्ट मेरा जो है वो होम डिलीवरी नहीं हुई है, इसलिए इसलिए ये Cancel दिखा रहा है। और अगर आपका ऑर्डर डिलीवर्ड हो जाता तो यहाँ पर return का ऑप्शन दिख के आता है। तो इस तरीके से आप देखेंगे। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे ऑप्शन पूछेगा about order, cancel item, ऑर्डर और या फिर order status tracking after sales इस तरीके से पूछेगा। तो आपको Cancel Order Cancel आइटम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आपका प्रोडक्ट दिखाई देगा कि ये आपका दिखाई रहा है। और इसके बाद यहाँ पर आपको एसएमएस के थ्रू जो है वो बात कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपको लिखना है हेलो, हेलो लिखेंगे तो यहाँ पर थोड़ी देर बाद जो है एजेंट जो है ट्रांसफ़र करके आएंगे, ही thank for your customer transfer to agent, इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा। फिर से आप इस तरीके से बातें कर सकते हैं कि यहाँ पर लिखना है आपको sir I want to cancel my order, तो यहाँ पर sir I want cancel my order, इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन पूछेंगे, how long to return my order, या मतलब कि Cancel Order के लिए सबसे पहले कर सकते हैं, फिर उसके बाद आपको रिफंड के लिए पूछ सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आप यहाँ पे इजीली पूछ सकते हैं। जैसे cancel, how I cancel my order, इस तरीके से लिख सकते हैं, how I cancel my order. तो यहाँ पर देख सकते हैं how would like I cancel my order, इस तरीके से आप पूछ सकते हैं और सारी डिटेल्स यहाँ पर मिलेंगी। और आप ये भी पूछ सकते हैं यहाँ से कि आपको जो है बैंगुड पर जो आपने पेमेंट किया है वो कैसे आपका आएगा। बेसिकली यहाँ पर इंग्लिश में आ रहा है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आपका थर्टी दिन के अंदर जो है गारंटी से आपका पेमेंट जो है रिफंड हो जाएगा। व्यू ऑर्डर अप्लाई रिफंड यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर thirty day returns of us इस तरीके से लिखा हुआ है। और सारा कुछ मैं आप सभी को बता देता हूँ कि यहाँ पर होता है प्रोसेस ये है कि आपका अगर ऑर्डर जो है वो Cancel करते हैं आप, तो आपका पेमेंट जो है तीस दिनों के अंदर आप जिस भी वॉलेट से करते हैं उसी वॉलेट में कंफर्म वापस आ जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए ऑर्डर आपका डिलीवर हो चुका है तो जब तक आपका प्रोडक्ट वापस नहीं जाएगा उसके बाद जिस दिन से प्रोडक्ट उठाएंगे वापसी का, उसके बाद से आपका तीस दिन के अंदर जो आपका पैसा जो रिफंड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप समझ सकते होंगे कि आपका जो है यहाँ पर सर्टिफाइड ये सब पूछता है, तो यहाँ पर सर्टिफाइड पर क्लिक करेंगे, सबमिट पर क्लिक कर देंगे, क्योंकि आप सर्टिफाइड हो गए, सारा कुछ आपको पता चल गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप बैंगुड एप्लीकेशन पर ऑनलाइन जो शॉपिंग करते हैं उसको return कर सकते हैं प्रोडक्ट, या फिर ऑर्डर को Cancel कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा हमारे चैनल को, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन जरूर कर लीजिएगा। सो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपने अगर ये वीडियो यहां तक देखी है तो आपको सारी जानकारी मिल गई होगी कि आप बैंगुड एप्लीकेशन पर किसी भी प्रोडक्ट को अगर आपने मंगाया है, वो ख़राब प्रोडक्ट हो गया है तो आप उसे कैसे return कर सकते हैं, या फिर प्रोडक्ट आपको आना आया आया नहीं है, आने वाला है तो आप उस ऑर्डर को Cancel कैसे कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारी मैंने बताई है। जो भी मैंने स्टेप आप सभी के सामने बताए फॉलो कर लीजिएगा, आपका भी इसी तरीके से आपका भी हंड्रेड वन परसेंट जो है आपका ऑर्डर जो Cancel हो जाएगा, प्रोडक्ट जो है return हो जाएगा।
दोस्तों इसी तरीके से मैं भी अपने बैंगुड एप्लीकेशन पर ऑर्डर को, प्रोडक्ट को return या Cancel किया हूं, तो आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको हमारी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर सभी दोस्तों के साथ जरूर कीजिएगा। चैनल को दोस्तों आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपके भाई का चैनल है, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लो, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन जरूर कर लीजिए। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम।